ignou की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया है, स्क्रीन के ऊपर आप देख पा रहे होंगे। नोटिफिकेशन में ऐसा बताया है कि जिन जिन स्टूडेंट ने दिसंबर 2021 का एग्ज़ाम फॉर्म फिल नहीं किया था वो सभी स्टूडेंट एग्ज़ाम फॉर्म फिल कर सकते हैं। एग्ज़ाम फॉर्म फिल करने के लिए आपको 28 फरवरी के बाद रीजनल सेंटर में जाकर ऑफलाइन फॉर्म फिल करना पड़ेगा। रीजनल सेंटर की तरफ से आपको एग्ज़ाम फॉर्म प्रोवाइड किया जाएगा, वो एग्ज़ाम फॉर्म आपको फिल करना है। लेट फीस ग्यारह सौ रुपीज़ है और एग्ज़ाम फीस टू हंड्रेड रुपीज़ है। ऐसे आपको तेरह सौ रुपीज़ पर सब्जेक्ट फीस पे करनी पड़ेगी। फ्रेंड, सपोज़ आपके कोर्स में चार सब्जेक्ट है और आपको एक ही सब्जेक्ट की एग्ज़ाम अभी देनी है, तो एक ही सब्जेक्ट की एग्ज़ाम फीस पे करिए, बाकी सब्जेक्ट की एग्ज़ाम नेक्स्ट सेशन में दे देना। फीस आपको offline mode पे सबमिट करना है। फीस के लिए आपको डीडी बनाना पड़ेगा। डिमांड ड्राफ्ट किस नाम से बनाना है ये आपको रीजनल सेंटर बता देंगे। और फ्रेंड, जिन स्टूडेंट ने एग्ज़ाम फॉर्म फिल किया था, अगर उन स्टूडेंट को एग्ज़ाम सेंटर चेंज करना है तो आपको रीजनल सेंटर को ईमेल करना पड़ेगा। फ्रेंड, आप सेम सिटी में एग्ज़ाम सेंटर चेंज नहीं कर सकते हैं। अगर आप मुंबई रीजनल सेंटर के स्टूडेंट हो और आपको एग्ज़ाम पुणे में देना है तो आपको पुणे रीजनल सेंटर को मेल करना पड़ेगा। मेल में एग्जैक्टली क्या लिखना है मैं अभी आपको प्रैक्टिकली बताता हूँ।
फ्रेंड, आपको जिस भी सिटी में एग्ज़ाम देना है उस सिटी के रीजनल सेंटर को आपको ईमेल करना पड़ेगा। हर एक रीजनल सेंटर का डिफरेंट डिफरेंट ईमेल आईडी रहता है, बट हर एक रीजनल सेंटर का सेम फॉर्मेट रहता है। जैसे आरसी, उसके बाद आपको रीजनल सेंटर का नाम लिखना है, उसके बाद at the rate ignou dot A C dot in, ये फॉर्मेट सारे रीजनल सेंटर का सेम रहता है, बट आपको सिर्फ रीजनल सेंटर का नाम चेंज करना है। जैसे अभी हमें मुंबई रीजनल सेंटर को मेल करना है तो हम कैसे लिखेंगे, R C Mumbai at the rate ignou dot A C dot in. जिस भी रीजनल सेंटर को आपको ईमेल करना है वो रीजनल सेंटर का नाम यहाँ पे आपको लिखना है, उसके बाद at the rate ignou dot A C dot in ये लिख देना है। ईमेल लिखते वक्त सबसे पहले आपको लिखना है to the director IGNOU regional centre Pune. अभी पूना इसलिए लिखा है क्योंकि पुणे में मुझे एग्जाम सेंटर चाहिए। उसके बाद लिखना है application for changing exam centre. उसके बाद यहाँ पे आप पहले अपना नाम लिखना है, आप कौन सा कोर्स कर रहे हो वो लिखना है और आपका रीजनल सेंटर कौन सा है वो लिखना है। उसके बाद आपको एग्जाम सेंटर चेंज क्यों करना है और कौन सा चाहिए ये रीज़न लिख देना है। उसके बाद नीचे एनरोलमेंट नंबर, कोर्स कोड ये सब मेंशन करना है। एनरोलमेंट नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर ये नहीं होगा तो आपका एग्जाम सेंटर चेंज नहीं होगा। फ्रेंड फ्रेंड ईमेल लिखने से पहले आप पहले ही एग्जाम सेंटर आपको कौन सा चाहिए वो आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है। देखो, जहाँ अगर आपको एग्जाम देनी है सपोज फ्रेंड हैदराबाद में, तो हैदराबाद सिटी सिलेक्ट कर देना और हैदराबाद सिटी के अंडर कौन कौन से एग्जाम सेंटर है वो आपको पहले से ही चेक कर लेना है। हैदराबाद रीजनल सेंटर सिटी के अंडर सेंटर के अंदर एक ही एग्जाम सेंटर है तो आपको ये फिल कर देना है। जैसे आपका जो भी रीजनल सेंटर है जिस भी सिटी में आपको देना है वो चेक कर लेना है और ईमेल में आपको वो मेंशन कर देना है कि आपको ये exam center चाहिए करके। एग्जाम सेंटर के लिए सर्च करने के लिए आपको गूगल में आकर सिंपली सर्च करना ignou exam form. Search करने के बाद एग्जामिनेशन फॉर्म ignou पे क्लिक करना है। इस वेबसाइट पे आने के बाद आपको सिंपली नीचे आकर click here to view list of examination center tentative यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ से आप एग्जाम सेंटर का ऑप्शन ओपन हो जाएगा और आप यहाँ से आप सिलेक्ट करके अपना जो भी सिटी है उसके अंडर जो जो एग्जाम सेंटर है आप चेक कर सकते हो।